बच्चों, रियल नंबर का पहला पॉइंट है Euclid's division lemma. इसको समझना है बड़े ध्यान से। यूक्लिड हमारे एक मैथमेटिशियन हुए हैं, क्लियर। उन्होंने लॉन्ग डिवीजन मेथड को यूज में लिया और उन्होंने एक मेथड दिया, लॉन्ग डिवीजन मेथड का ही रीअरेंजमेंट है, क्लियर। और वो मेथड दिया जिस मेथड को हम Euclid's division lemma बोलते हैं। ये मेथड क्या है इसको हमें समझना है, राइट। यहां पर ये लेमा लिख चुका क्योंकि टाइम खराब होता है। Euclid's division lemma क्या है? Given positive integers a and b, there exist unique integers q and r satisfying a equal to b q plus r, where r between zero and b, r equal to zero भी हो सकता है, that means r equal to zero one two three b minus one. Clear. अब हमें इसमें ये समझना है कि ये जो लैंग्वेज लिखी ये कैसे आई, क्योंकि हमें अगर ये मालूम हो जाए ना कि कैसे आई तो हम बहुत आसानी से इसको कर लेते हैं। चलिए हम पहले बात करते हैं अपने उस पास्ट पर जो हमने पहले स्टडी किया, लॉन्ग डिवीजन मेथड। क्लियर। उस मेथड के क्या पोजीशन क्या पोजीशन होती थी कि जैसे हमने चौबीस को पाँच से डिवाइड किया तो हम लिखते थे फोर फाइव जा ट्वेंटी हो जाएगा, तो twenty remainder is four. Means हम इसको ये लिख सकते हैं डिविडेंड, डिवाइजर और कोशिएंट सोल्व करोगे तो रिमाइंडर। क्लियर। ये फॉर्म हमने स्टडी किया, इसको हम लॉन्ग डिवीजन मेथड बोलते हैं। क्लियर। ये ये जो लेमा है ना, इसको बस समझना है कहां से आई, फिर इसका यूज कैसे करना है, बड़ा इजी है। तो यहां पर दिया है कि गिवन पॉजिटिव इंटीजर, ये पॉजिटिव इंटीजर कैसे होते हैं? अगर मैं पॉजिटिव इंटीजर का सेट लिखूं तो आप समझ जाओगे। पॉजिटिव इंटीजर क्या हो गए, one two three four and so on, ये पॉजिटिव इंटीजर हुए। सेटिस्फाई यूनिक, यहां पर यूनिक वर्ड यूज किया है तो इसका मतलब है कि यूनिक होना चाहिए Q and R जो इस कंडीशन को सेटिस्फाई करे। अब ये हमारा जो लॉन्ग डिवीजन मेथड है इसी का रीअरेंजमेंट है, कौन सा, यूक्लिड division lemma.
कैसे देखिएगा, हम इस फॉर्म को ऐसा लिखते आए हैं। चलिए मैं यहां पर थोड़ा सा देखो, फोर ही कोसेंट बन गया, फोर ही हमारा रिमाइंडर बन गया, तो हम समझने में थोड़ा प्रॉब्लम क्रिएट करेंगे, इसलिए ऐसा कर लेता हूं मैं यहाँ पर सेवन ले लेता हूँ, नहीं सेवन नहीं थ्री ले लेता हूँ, तो यहाँ पर रिमाइंडर थ्री आ जाएगा, तो ये सेपरेट होगी, तो हम समझ जाएंगे कि थ्री हमारा क्या है और दिस. तो इस फॉर्म को आप क्या लिखते थे, इस फॉर्म को हम लिखते थे कि तेईस को फाइव से डिवाइड किया और ये हमारा आया four and three by four five. Clear. अगर मैं इसको इस फॉर्म में लिखूं तो आप लिखोगे dividend upon divisor is equal to quotient upon quotient and remainder upon divisor. Clear, ये लिखेंगे। ओके, यही फॉर्म है। अब जरा ये फॉर्म हमने स्टडी किया है, नो प्रॉब्लम, बिल्कुल क्लियर है, बिल्कुल साफ है ये पॉइंट। अब हम इस फॉर्म से देखो, ये फॉर्म जब इस फॉर्म से जब हमने इसको लिखा तो हमने इस लॉगरिथमिक डिवीजन मेथड का यूज कर लिया, ठीक है, लॉन्ग डिवीजन मेथड का यूज किया, तो यहां पर हमें ये फॉर्म मिली। अब अगर मैं इस फॉर्म से इस फॉर्म में लाना चाहता हूं तो हम क्या करते हैं, जरा ध्यान दीजिए, मैं यहां पर लिख रहा हूं, आप क्या करेंगे, क्वोशेंट को डिवाइजर से मल्टीपल करेंगे, divisor into quotient plus remainder करेंगे और अपॉन लिखेंगे divisor, that is dividend upon divisor, ये हो जाएगा। कोई डाउट है क्या? आप देख सकते हो, आप ये तो लिखोगे four into five, five into four, हालांकि मल्टीपल में कोई चेंज नहीं आता, फोर इंटू फाइव लिखे, फोर फोर इंटू फाइव लिखिए, फाइव इंटू फोर लिखिए, लेकिन ये मैं क्यों लिखा ऐसा, क्योंकि मुझे ये स्टेटमेंट समझाना है। तो प्लस थ्री अपॉन फाइव और ये आपका ट्वेंटी थ्री अपॉन फाइव बना। तो देखिए जरा डिवाइजर से डिवाइजर कट जाए तो क्या बनता है, dividend is equal to divisor into quotient plus remainder, ये बन जाता है। यहां पर भी ऐसा ही हुआ, twenty three is equal to five into four plus three बन गया। तो देखिए आपने दो नंबर लिए, एक ट्वेंटी थ्री जिसको मैं ए कंसीडर करता हूं और एक बी जिसको मैंने फाइव कंसीडर किया, जो कि गिवन थे।
According to lemma कि positive integers a and b, a मैंने तेईस लिया, b मैंने पाँच लिया, क्लियर। तो अगर मैं a को इधर रखता हूं राइट साइड में तो b into Q plus R लिखा जाता है। देखो लिखा गया कि नहीं, तेईस को मैंने राइट साइड में लिखा तो b is five into four हमारा कोसेंट बना और ये थ्री रिमाइंडर आ गया। और ये रिमाइंडर देखो थ्री, जो थ्री रिमाइंडर है वो लेस देन फाइव है कि नहीं, जो r है वो लेस देन फाइव है। इसी प्रकार से इस फॉर्म को, एक लॉन्ग डिवीजन मेथड को यूक्लिड्स ने इस फॉर्म में लाए। आप ये भी कह सकते हो, एक बच्चा पूछ रहा है हमसे कि भाई आप बताइए सर कि अगर हम ए को फाइव मान ले और बी को ट्वेंटी थ्री मान ले तो क्या तब भी हम Q and R find out कर सकते हैं? हाँ बिल्कुल कर सकते हैं। कैसे, देखिएगा, क्योंकि हमारा तो ए और बी कुछ भी हो सकता है ना, हमें ऐसी कोई कंडीशन नहीं दी कि ए ग्रेटर होगा या बी ग्रेटर होगा, ऐसी कोई कंडीशन नहीं है। तो यहां पर देखिए जरा, फाइव को आप तेईस से डिवाइड करोगे तो कोसेंट जीरो होगा और रिमाइंडर क्या आ जाएगा, सॉरी हाँ फाइव को तेईस से डिवाइड कर रहे हैं ना तो रिमाइंडर फाइव आ जाएगा। That is ऐसे तेईस और फाइव ऐसे। तो यहां पर आप जीरो से मल्टीपल करो तो जीरो आएगा और रिमाइंडर कितना बचेगा, फाइव। तो five is equal to twenty three into zero plus five आ गया। तो पोजीशन बदल गई, Q and R change हो गई। कब? जब आपने A और B की पोजीशन को चेंज किया, A को B मान लिया और B को A मान लिया, तो उस दौरान हमें Q और R भी चेंज पोजीशन में मिले। क्लियर? तो इसी प्रकार से ये कहता है कि अगर आप A और B दो पॉजिटिव इंटीजर लेते हो तो A equal to अगर हमें लिखना है तो Q और R unique होगी। जैसे तेईस A लिया और B five लिया तो हम twenty three is equal to five into four plus three लिख सकते हैं, और ये फोर और थ्री हमारा यूनिक होगा। क्लियर? यही पॉइंट हमारा कहलाता है Euclid's division lemma. Point clear हो गया? आप ए और बी कुछ भी लीजिए, ए टू जेड कोई भी नंबर ले लीजिए। जैसे हमने थ्री और फोर्टी टू लिया तो जरा करो, फोर्टी टू को थ्री से डिवाइड कीजिए तो वन थ्री फिर फोर्टीन जीरो, तो फोर्टी टू को हम क्या लिखेंगे, थ्री इंटू कोसेंट फोर और जीरो रिमाइंडर। तो रिमाइंडर हमारा लेस देन थ्री है कि नहीं, ये हमारा आर है, ये क्यू आप एक ही यूनिक फॉर्म में प्राप्त करोगे। पॉइंट क्लियर हुआ? नोट कीजिए।
अगर आपने अब तक यह चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर करें।